बीजेपी का जेजेपी से गठबंधन था, दोनों अलग हो गए, लगता भी था कि अलग होंगे, हालाँकि समय समय पे बातें चलती थी कि अलग होंगे होंगे, लेकिन एक वक्त आता ही आना भी था, वो हो गए हैं। लेकिन उसके साथ भी एक और बुरी बात उनके साथ ये हुई कि उनके सिपे सलार, कप्तान जो भी लोग हैं वो छोड़ छोड़ के जा रहे हैं। निशान सिंह छोड़ के प्रदेश अध्यक्ष थे, पार्टी के और भी लोग छोड़ के, विधायक भी छोड़ने के इच्छा रखते हैं, टेक्निकल इस्तीफा दे चुके हैं और पार्टी से भी अलग हो जाएंगे कभी ना कभी। क्योंकि जड़ें आपकी एक ही हैं, परिवार की हम बात करें, लेकिन परिवार से इधर बात करते हैं पॉलिटिकली, जजपा को कैसे देखते हैं, भविष्य कैसे देखते हैं?
एक टॉफ़ी होती है, उसके ऊपर प्रिंट छपा होता है, बच्चा प्रिंट देख के बता देता है कि इसमें मीठी चीज़ है। तो इनकी तो शक्ल देख के लोग बता देंगे इनका प्रिंट क्या है, इनका प्रिंट क्या है। हरियाणा के अंदर जितने लीडर्स हैं, चाहे वो किसी भी पार्टी के हैं, उन सब में इस बात का खौफ है कि हम इलेक्शन नहीं लड़े। उनको ये पता लग गया कि जनता तुम्हारा साथ नहीं देना।
अच्छा, कोई बीजेपी के स्पाई तो नहीं है कांग्रेस में जो ये टिकट डिक्लेयर नहीं होने दे रहे?
और मैंने इतना मतलब जो स्तर देखा है राजनीतिक तौर पे, जितना स्तर अब देखा है लीडर्स का, जो गिरावट का, मैं समझता हूँ मैंने आज तक कभी ऐसा नहीं देखा। लड़ने वाले लोग छः महीने पहले ऐलान कर दिया करते थे कि हम लड़ेंगे। मान लो चलो आज मैं बीजेपी के साथ हूँ, मैं लोकदल परिवार से था, उन्होंने मुझे कभी राजनीतिक तौर पे तवज्जो नहीं दी और मैं लोगों की सेवा के लिए आया था। मेरा मानस ये था और मेरी मंशा भी थी कि मैं काम करूं, और मैंने दस साल काम किया है। मेरे इलाके के हर आदमी को पता है कि आदित्य काम कर रहा है। मेरी मंशा पैसे कमाने की तो नहीं थी, लेकिन यही काम अगर मैं वहाँ होता और वो मुझे मौका देते तो मैं वहाँ भी यही काम करता, लेकिन उन्होंने मौका नहीं दिया। वो अपने परिवार तक, अपने बच्चों तक उन्होंने चीज़ों को सीमित रखा। मैं चौधरी देवीलाल का पोता हूँ। मैंने चौधरी देवीलाल जी के साथ मैं ट्रैवल करता था जब मेरी उम्र बहुत छोटी थी, लेकिन जो लोगों से वो उनका संवाद था, जो लोगों से वो चर्चाएं करते थे, तो मैं लोगों के भाव जानता था कि उनको चौधरी देवीलाल से क्या उम्मीद है, और चौधरी देवीलाल को पता था कि मुझे लोगों को क्या देना। लेकिन उसके बाद जब दौर पीढ़ी बदली, तब मुझे ये एहसास था कि उन्होंने जो चौधरी देवीलाल की वर्कर्स हैं या अनुयायी या सपोर्टर्स हैं, उनसे उनका राब्ता टूटता जा रहा है।
खिलाड़ी बहुत चैलेंज करते थे, लेकिन एक चैलेंज आपने भी दे दिया पिछले दिनों में, देख रहा था 75 हार्ड हार्ड चैलेंज दिया था। ये क्या है, मतलब लोग जानना भी चाहते हैं कि तब ये जो चैलेंज देने का काम था ये खिलाड़ियों का होता था कि देखिए एक खिलाड़ी दूसरे खिलाड़ी को दे रहा है, लेकिन पॉलिटिकल खिलाड़ी भी जो होते हैं, राजनीतिक खिलाड़ी होते हैं, वो भी चैलेंज देते हैं। नमस्कार, Ekmat post में आपका बहुत बहुत स्वागत। मैं हूँ सर्वेश कुकरा। इस वक्त मैं Dabwali में हूँ। Dabwali का एक क्षेत्र है। डॉक्टर अशोक तंवर के यहाँ पर कंपेनिंग चल रही है, दौरे चल रहे हैं। मेरे साथ आदित्य देवीलाल है। आदित्य देवीलाल स्वर्गीय चौधरी देवीलाल के पोते हैं और Dabwali से राजनीति करते हैं। सरकार में चेयरमैन हैं कुसाम के और अच्छा खासा रुतबा रखते हैं। डॉक्टर अशोक तंवर को भी इनकी खासी जरूरत रहेगी। लोकसभा चुनाव के बाद में विधानसभा चुनाव भी आएगा, लिहाजा जाहिर सी बात है कि जब कंपेनिंग होती है तो दोनों ही बातें की जाती हैं, अपने लोगों से मिला जाता है और उन लोगों के बीच में अपनी बात भी रखी जाती है। आदित्य जी, बहुत बहुत स्वागत, पहली बार आप हमारे चैनल पे आ रहे हैं।
बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद सुरेश जी। और मेरी बड़ी इच्छा थी कि कभी आपसे मुलाकात हो। मैं आपका इस पे चैनल देखता रहता हूँ और मैंने सब आपका सब्सक्राइबर भी हूँ मैं।
शुक्रिया इस चीज़ के लिए, इस कम्प्लीमेंट के आपका बहुत बहुत, क्योंकि आप में खासियत ये भी है कि आपने नाम के आगे आप देवीलाल लगाते हैं कि ताकि दादा का नाम जो है वो हर किसी की ज़ुबान पे लौट के आता रहे। उनके काम इतने लंबे हैं कि उनको कोई भूल नहीं सकता। इसके अलावा Dabwali जो क्षेत्र रहा है, हालांकि पिछला चुनाव आप हार गए थे, लेकिन बावजूद इसके सरकार में आपको सम्मान मिला और तवज्जो खूब मिली और आप पूरे देश को रिप्रेजेंट भी करते हैं बतौर चेयरमैन कुसाम के। आगे की तैयारियां कैसी हैं?
मेरा इस इलाके में डेवलपमेंट के उद्देश्य से बहुत काम किया है जी। मैं मानता हूँ हमारा इलाका बड़ा संपन्न इलाका है खेती के तौर पे, क्योंकि कृषि सिंचाई व्यवस्था अच्छी है, नहरी पानी। लेकिन जो डेवलपमेंट होना चाहिए था, जो सरकार का विकास होना चाहिए था इस इलाके में, जो आज की ज़रूरत थी, वो बहुत बुरे हाल थे। इस इलाके में काम करने का मौका मिला, गांव में अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार किया, स्कूल्स की दिशा, हमारे हॉस्पिटल्स की दिशा अच्छी सुधारी, गांव की गलियां, कुल मिला के ऑल ओवर डेवलपमेंट में मैंने बहुत मेहनत की इस एरिया में। हमारे खेतों के रास्ते, ढाणियों के रास्ते, खाल, नहरें, सब। तो मैं ये मानता हूँ कि आज यहाँ बदलाव है, लोगों की सोच में बदलाव आया है, लोगों को ये उम्मीद जगी है कि हमें जिस विकास को बहुत पहले जो हमारा एरिया इलाके में होना चाहिए था, जो नहीं हो पाया, तो आज मैं ये मानता हूँ कि लोग सरकार और सत्ता के साथ हैं और उन्हें पता है भी सरकार और सत्ता में जो उनकी तरफ से नुमाइंदे हैं वो हमारा ख्याल कर रहे हैं। निश्चित तौर पे लोग अगली बारी बिल्कुल परिवर्तन करेंगे।
मैं काफ़ी गांव से अभी आपको फॉलो करता आ रहा हूँ, आप कुछ गांव में गए, मैं भी आपके साथ साथ था, मैं देख भी रहा हूँ उन चीज़ों को, और जनता के सामने बात भी रखी जा रही है, जो मोदी जी का जो विज़न है उसको पेश किया जा रहा है। तो आपको क्या लगता है कि अगर मान लीजिए, हालांकि अभी हाइपोथेटिकल है कि कुमारी शैलजा यहाँ से आती हैं, ऐसे लोगों में चर्चाएं हैं कि वो आती हैं तो क्या रहेगा, वो आती हैं तो आपकी नज़र से कैसे देखते हैं ऐसी?
देखिए, वो इस इलाके से 25 साल से बिल्कुल कट ऑफ है। जो ईमानदारी की बात है, गांव के हर आदमी को पता है कि उनसे किसी से पूछो कि आपके गांव में शैलजा जी कब आई, मेरे अंदाजे से 20 साल हो गए किसी गांव में नहीं गई होंगी। तो ये जो चर्चाएं चल रही हैं, ये भी मैं मानता हूँ कि लोगों की जो गांव के अंदर है वो भी हाइपोथेटिकल कह लो या उनके मनगढ़ंत किस्से कह लो, वो अभी किस्सों की बातें चल रही हैं।
हालांकि उन्होंने वीटो किया है, उन्होंने कहा कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा चुनाव लड़ते हैं तो मैं लड़ूंगी, और भूपेंद्र सिंह हुड्डा के बारे में एक दिन पहले दीपक बाबरिया का बयान था कि वो नहीं लड़ रहे हैं। तो ये कयास हैं, सिर्फ कयास हैं, क्योंकि अभी कांग्रेस फैसले नहीं ले पा रही है।
एग्जैक्टली। सबसे बड़ी बात आप ये देखो कि हरियाणा के अंदर जितने लीडर्स हैं, चाहे वो किसी भी पार्टी के हैं, उन सब में इस बात का खौफ है कि हम इलेक्शन नहीं लड़ेंगे। इसका मतलब दो हो सकते हैं, या तो लीडर्स को किसी चीज़ का डर होगा कि भाई तुम्हें सरकार की तरफ से या कुछ ऐसा भाई इमरजेंसी रूल टाइप, या उनको ये पता लग गया कि जनता तुम्हारा साथ नहीं देना चाहती।
लोग ये भी कह देते हैं कि देखो बीजेपी के स्पाई तो नहीं है कांग्रेस में जो ये टिकट डिक्लेयर नहीं होने दे रहे।
देखो, हो सकता है अगर लोग ये कह रहे हैं, लेकिन उनकी इतनी हिम्मत नहीं पड़ पा रही कि वो ये कहें, वो ये कह रहे हैं कि आप लड़ो, आप लड़ो, आप लड़ो, आप लड़ो। और मैंने इतना मतलब जो स्तर देखा है राजनीतिक तौर पे, जितना स्तर अब देखा है लीडर्स का, जो गिरावट का, मैं समझता हूँ मैंने आज तक कभी ऐसा नहीं देखा। लड़ने वाले लोग छः महीने पहले ऐलान कर दिया करते थे कि हम लड़ेंगे, अब तो छः वो तो दिन निकाल रहे हैं कि हमारा लेट नाम आए, हम लेट उतरे मैदान में। कहीं ना कहीं किसी ना किसी कारण उनके मन में खौफ है।
काफ़ी जगह आप लोग जाते भी हैं तो बीजेपी जेजेपी का लोग विरोध कर रहे हैं। हो सकता है आप ये भी कहेंगे भी चुनिंदा लोग हैं, कुछ लोग हैं और कोई कुछ भी कर सकता है, तो उसका मतलब ये नहीं है कि कोई भी जनता का मैंडेट ऐसा भी नहीं है।
हम्म, हम्म,
तो क्या बीजेपी लोग ये भी कह देते हैं, कहते हैं बीजेपी इससे भी अपने लिए कुछ निकाल लेगी, तो क्या आपको ऐसा लगता है कि भी इस जो विरोध है इसमें भी कोई अपॉर्चुनिटी है?
हम्म। देखिए, मैं एक बात आपको बताऊं, अभी आप आज आ ही रहे हो, आपने देखा है विरोध हो रहा है। मैं एक बात वैसे कह हम आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहता हूँ कि मान लो चलो आज किसी चीज़ को लेके विरोध है, जो कृषि कानून है वो तो वापस हो गए, तो अब विरोध का तो कोई सवाल ही नहीं उत्पन्न होता। अगर कृषि कानून का विरोध था तो वो तो सरकार ने, प्रधानमंत्री ने गुरुपूर्व के दिन क्षमा मांग के वापस ही कर लिए थे। अब जो है शायद कहीं ना कहीं राजनीतिक तौर पे कोई पार्टियां बैक एंड पे लगी हुई हैं कि जिस कारण लोग आके विरोध कर रहे हैं। उसमें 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 नहीं हो सकते हैं।
डॉक्टर अशोक तंवर से बात हुई थी, वो कहते हैं कांग्रेस के लोग भी हो सकते हैं।
मैं अभी एक गांव में गया, उसमें एक चुनिंदा पार्टी के लोग थे, इसमें कोई दो राय नहीं। दूसरी चीज़ सर्वेश जी, सारी चीज़ों को हम छोड़ के दरकिनार करके अगर एक बात सोचें कि या तो विरोध इस बात का हो कि पूरी की पूरी जो चुनाव प्रक्रिया उसके अंदर कोई हिस्सेदारी ना लें, ताकि एक मैसेज आए कि ये वाकई में किसान पार्ट खड़ा है। जो अब मेरी आस्था अगर किसी पार्टी से है और मैं किसी व्यक्ति का विरोध कर रहा हूँ, बाद में वोट डालने जाऊँ तो मैं भी किसी पार्टी को डाल रहा हूँ, तो मैं समझता हूँ ये ठीक।
ये वाकई लॉजिकल बात है कि जब आप विरोध कर रहे हैं तो फिर आप किसी दूसरी पार्टी को तो आप मत दे ही रहे हैं अपना, आपका एजेंडा वही हो सकता है।
हाँ हाँ, किसान मैं भी हूँ, मैं भी खेती करता हूँ। मान लो चलो आज मैं बीजेपी के साथ हूँ, मैं लोकदल परिवार से था, उन्होंने मुझे कभी राजनीतिक तौर पे तवज्जो नहीं दी और मैं लोगों की सेवा के लिए आया था। मेरा मानस ये था और मेरी मंशा भी थी कि मैं काम करूं, और मैंने दस साल काम किया है। मेरे इलाके के हर आदमी को पता है कि आदित्य काम कर रहा है। मेरी मंशा पैसे कमाने की तो नहीं थी, लेकिन यही काम अगर मैं वहाँ होता और वो मुझे मौका देते तो मैं वहाँ भी यही काम करता, लेकिन उन्होंने मौका नहीं दिया। वो अपने परिवार तक, अपने बच्चों तक उन्होंने चीज़ों को सीमित रखा।
तो अब चीज़ें हैं कि अब राजनीतिक तौर पे लोगों को पता लग गया, लोग जागरूक हो गए। हर व्यक्ति ये सोचता है कि अगर मैं किसी को वोट दे रहा हूँ तो इन रिटर्न मैं क्या ले रहा हूँ, और उसकी उम्मीद भी होनी चाहिए कि वो उसको हासिल क्या हो रहा है वोट से। केवल वोट इसलिए नहीं कि मुझे पड़ोसी ने कह दिया तो मैं दे रहा हूँ। मैं ये कहता हूँ कि जब भी आप किसी को वोट दे रहे हो तो आप बिल्कुल अपना भी लक्ष्य निर्धारित करो। जिस प्रकार से एक नेता लक्ष्य निर्धारित करके गांव में आता है, वोटर को भी एक लक्ष्य निर्धारित होना चाहिए कि जी मैं अपने डेवलपमेंट के लिए, अपने काम के लिए फलानी काम मेरा है, मैं वोट कर रहा हूँ, ना कि नेगेटिव पोल नहीं होना चाहिए। क्योंकि नेगेटिव पोल हम करते हैं, ठीक है, एक बार तो हम राजी हो गए कि हमने फलाना आदमी हरा दिया, उसके बाद जो जिसको हमने हराया क्या पता वो अच्छा आदमी और काम करने वाला हो, और जिसको जिताया वो कभी दिखे ना।
बीजेपी का जेजेपी से गठबंधन था, दोनों अलग हो गए, लगता भी था कि अलग होंगे, हालांकि समय समय पे बातें चलती थी कि अलग होंगे होंगे, लेकिन एक वक्त आता ही आना भी था, वो हो गए हैं। लेकिन उसके साथ भी एक और बुरी बात उनके साथ ये हुई कि उनके सिपे सलार, कप्तान जो भी लोग हैं वो छोड़ छोड़ के जा रहे हैं। निशान सिंह छोड़ के प्रदेश अध्यक्ष थे, पार्टी के और भी लोग छोड़ के, विधायक भी छोड़ने के इच्छा रखते हैं, टेक्निकल इस्तीफा दे चुके हैं और पार्टी से भी अलग हो जाएंगे कभी ना कभी। क्योंकि जड़ें आपकी एक ही हैं, परिवार की हम बात करें, लेकिन परिवार से इधर बात करते हैं पॉलिटिकली, जजपा को कैसे देखते हैं, भविष्य कैसे देखते हैं?
देखिए, मैं तो एक बात मोटी सी जानता हूँ, ज़्यादा गहराई की बात नहीं करूँगा, मोटे तौर की, मैं जिस पार्टी का प्रदेश अध्यक्ष भाग गया हो, कोई तो कारण होता होगा, और वो एमएलए रहा है, उसका पॉलिटिकल एक कैरियर है कि उन्होंने 20 साल 30 साल राजनीति की है और जिनको समझ होगी, और फिर एक सत्ताधारी दल था, सत्ता का सहयोगी दल था, और सत्ता के सहयोगी दल में तो कुर्सी बराबर लगती है। अगर जो दल है, अगर उनका अलायंस बीजेपी से था तो एक बीजेपी के मुख्यमंत्री, एक बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष, एक अलायंस के उप मुख्यमंत्री और उनके प्रदेश अध्यक्ष, चार लोग ही बैठते होंगे। कितनी गहरी डिस्कशंस होती होंगी हरियाणा के बारे में या विषयों के बारे में। इस बात से आप अंदाज़ा लगाओ कि एक दल का प्रदेश अध्यक्ष ही भाग गया तो फिर दल कहाँ रह गया।
लेकिन वो तो कहते हैं कि ये पतझड़ है, बसंत से पहले आते हैं, पत्ते नए आएंगे।
एक बात बताओ जी, जब प्रदेश अध्यक्ष भाग जाए तो फिर उसको पतझड़ कहोगे? मतलब इसको आपने एक मजाकिया लहजे में अगर लोग कह रहे हैं या उन्होंने कह दिया तो आप उसकी गंभीरता को नहीं देखोगे कि कोई व्यक्ति किसी को प्रदेश अध्यक्ष बनाता है तो अपना बिल्कुल खास नज़दीकी है, हाँ में हाँ मिलाने वाला, साथ चलने वाला।
मतलब आप ये कह रहे हैं कि सब्र का इम्तिहान जो है वो टूट गया था, सब्र का घड़ा जो है फूट गया था।
बिल्कुल, बिल्कुल। और ये केवल ये नहीं है, गांव में भी जितने लोग लगे थे उन्हें भी ये महसूस हो रहा है कि आप लोग गलत स्थान पे थे, उनको ठगा सा महसूस हो रहा है। और वाकई में ये फैक्ट है कि वो राजनीति करने के उद्देश्य से नहीं आए थे, मोटिव भी कुछ और था जो हर बच्चे को पता है। नर्सरी में पढ़ने वाले बच्चे को उनका मोटिव पता है कि ना मोटिव क्या है।
तो वो मोटिव तो अचीव कर लिया।
देखो ऐसे है, एक टॉफ़ी होती है उसके ऊपर प्रिंट छपा होता है, बच्चा प्रिंट देख के बता देता है कि इसमें मीठी चीज़ है। तो इनकी तो शक्ल देख के लोग बता देंगे इनका प्रिंट क्या है।
Dabwali पे फिर लौट के आते हैं। Dabwali क्योंकि आपका कर्म क्षेत्र भी है और था और रहेगा, आगे भी रहेगा। चुनाव जाहिर सी बात है कि लोकसभा के बाद में कभी भी चुनाव सरकारें करा सकती हैं। कितने कॉन्फिडेंट हैं कि जनता जो है वो चुनाव का इंतजार कर रही है और आपको क्या लगता है कि वो आदित्य देवीलाल को को लेगी, उनको समझेगी और उनके साथ में खड़ी होगी?
देखिए, आदित्य देवीलाल पहला आदमी है जो Dabwali की जनता के हर व्यक्ति को पता है, इसका कभी हाथ पकड़ लो, इसको रोक लो, इसको कुछ भी कह लो, और ये मना नहीं करता कभी भी, लोगों के साथ मेल जोल रखता है। और विकास के लिए, डेवलपमेंट के लिए मैं हंड्रेड परसेंट, दो सौ परसेंट अपना देने का कोशिश करता हूँ कि जो मुझे काम गांव ने किसी व्यक्ति ने जो मैं लगाया है उस काम को मैं करूँ और मैं करके अगले को रिप्लाई करता हूँ। और मैं इस बात में बड़ाई नहीं कर रहा, मैं ये कहता हूँ कि एक नेता से लोगों को क्या उम्मीद होनी चाहिए, जनता को अपने कामों को लेके उम्मीद, सार्वजनिक काम, गांव के शिक्षा पे, स्वास्थ्य पे, गांव के इंफ्रास्ट्रक्चर पे, खेत में पानी, खेत में बिजली, ट्यूबवेल पे, हर चीज़ वो उम्मीद करता है कि एक नेता से मिले। और शायद क्योंकि ये बात मैं क्यों कह रहा हूँ कि मैं चौधरी देवीलाल का पोता हूँ, मैंने चौधरी देवीलाल जी के साथ मैं ट्रैवल करता था जब मेरी उम्र बहुत छोटी थी, लेकिन जो लोगों से वो उनका संवाद था, जो लोगों से वो चर्चाएं करते थे, तो मैं लोगों के भाव जानता था कि उनको चौधरी देवीलाल से क्या उम्मीद है। और चौधरी देवीलाल को पता था कि मुझे लोगों को क्या देना है। लेकिन उसके बाद जब दौर पीढ़ी बदली, तब मुझे ये एहसास था कि उन्होंने जो चौधरी देवीलाल की वर्कर्स हैं या, या अनुयायी या सपोर्टर्स हैं, उनसे उनका राब्ता टूटता जा रहा है, क्योंकि जो प्रेम प्यार, जो भाव चौधरी देवीलाल ने अपने व्यक्ति को दे रखे थे, वो भाव का कहीं ना कहीं अभाव था और धीरे धीरे ट्रैक भी बदल रहा था। आज सिर्फ एक नाम की बात है कि वो चौधरी देवीलाल की नीतियाँ आम व्यक्ति से पूछ लेना, एक भी नीति इनके पास हो तो आम व्यक्ति से। और जब आपने कहा ना कि मैं अपने नाम के पीछे देवीलाल रखता हूँ, सिर्फ इसीलिए कि कम से कम उस, उस शख्सियत को हम जिंदा रखें, उसकी उस,
इसके ये मैंने नोट किया, आपके परिवार में सिर्फ आप ही अकेले हैं जो नाम लगाते हैं।
उनकी सोच को जिंदा रखें। आज इस इलाके में भी हज़ारों तख्तियाँ हमने लगाई है डेवलपमेंट की, और वो काम हुए, एक भी काम ऐसा नहीं है कि जो खाली तख्ती रह गई हो और लोग बाट जोतते हों कि ये काम कब होगा। और चेयरमैन बनने के बाद हरियाणा के गांव-गांव में तख्तियाँ लगी हैं, ताकि वहाँ भी तख्ती पे जब भी पढ़ा लिखा नौजवान बच्चा बेटी हमारी पढ़ती है तो कम से कम वो सर्च करे सोशल मीडिया पे कि चौधरी देवीलाल क्या शख्सियत थी।
क्योंकि कहा जाता है कि भाई सब चीज़ें चली जाती हैं, जो लिखा हुआ है लेकिन वो चीज़ अमिट होता है, उसकी छाप मिटती नहीं है। और पिछले गांव में मैं आपको देख रहा था कि आपने आपको सुन रहा था, कि आपने कहा कि भाई निशाना वो भी है अर्जुन की तरह जो है विधानसभा का चुनाव भी निशाना। खिलाड़ी बहुत चैलेंज करते थे लेकिन एक चैलेंज आपने भी दे दिया पिछले दिनों में देख रहा था 75 हार्ड हार्ड चैलेंज दिया था।
हार्ड चैलेंज
ये क्या है? मतलब लोग जानना भी चाहते हैं कि तब ये जो चैलेंज देने का काम था ये खिलाड़ियों का होता था कि देखिए एक खिलाड़ी दूसरे खिलाड़ी को दे रहा है लेकिन पॉलिटिकल खिलाड़ी भी जो होते हैं राजनीतिक खिलाड़ी होते हैं वो भी चैलेंज देते हैं।
सोशल मीडिया का ज़माना है, नौजवान बच्चे बच्चियाँ हर व्यक्ति हर व्यक्ति सोशल मीडिया पे आज के दिन जुड़ा हुआ है और हर आदमी सोचता है कि मैं सोशल मीडिया पे क्या हो रहा है पता लगे। तो हमने एक नई शुरुआत की सेवेंटी फाइव हार्ड चैलेंज। मेरी विधानसभा में सतासठ पंचायत है और गांव जो हैं एक कम सत्तर गांव हैं, सिक्सटी नाइन विलेजेस हैं। तो मैं हर रोज़ एक गांव का लेखा जोखा जो मेरे द्वारा कराए गए काम है वो सारा गांव में रखता हूँ प्रतिदिन एक। आज मेरा तेईस चौबीसवां दिन है कि आज मैं हर रोज़ नए गांव पे, तो एक नई प्रथा हमने शुरू की है, पहल शुरू की है। और ये पहल मैं मानता हूँ कि हर पॉलिटिकल आदमी को करनी चाहिए कि क्योंकि वो लोगों से वोट ले रहा है, पाँच साल की उसकी जो पाँच साल की कमाई है वो एक वोट की में चली जाती है। कम से कम वो उसको अकाउंटेबल अकाउंटेबल हो कि मैंने उस गांव में क्या काम किया, ताकि आगे आने वाले समय में जागरूक जो पढ़े लिखी पीढ़ी है उसे ये पता लगे कि हमें कैसा नुमाइंदा चाहिए और हमें क्या करना चाहिए।
मतलब अपना खाता जो है वो जनता के सामने पेश कर रहे हैं।
देखिए एग्जैक्टली आज जो वोट मांग रहे हैं वो हाथ जोड़ के मांग रहे हैं ना, और जनता से अपील कर रहे हैं कि मौका दो, तो मौका मौज मारने के लिए थोड़ी देना है, काम करने के लिए देना है। जब आप अगर काम करोगे तो आप जनता को बताओ भी हमने ये किया, इस गांव में ये किया है। कम से कम एक पॉलिटिकल आदमी को अकाउंटेबल होना चाहिए, ताकि अगर वो अकाउंटेबल होगा तो हमारा इलाका या हमारे जहाँ के जो जिस बाउंड्री में वो काम कर रहा है वो वैसी स्ट्रॉन्ग एंड साउंड होगी और वहाँ पे डेवलपमेंट और उनके फ्यूचर के लिए भी अच्छी सोच होगी। तो ये एक नई शुरुआत मैंने की थी सेवेंटी फाइव हार्ड चैलेंज, जिसके तहत अब हम आगे बढ़ रहे हैं और मेरे को बहुत अच्छा रिस्पांस लोगों का, केवल मात्र Dabwali से नहीं हरियाणा के अलग अलग जगह से मेरे को मैसेज आते हैं। जहाँ मैं जाता हूँ वहाँ लोग उस बात की चर्चा करते हैं कि आपने ये बहुत अच्छी शुरुआत की है। तो मैं ये मानता हूँ पढ़े लिखे नौजवान होने के कारण मेरा ये फ़र्ज़ है कि हम अपना लेखा जोखा भी दें। मेरा तो पिछले पाँच साल भी प्रयास और संघर्ष था, लेकिन जनता जनार्दन है, तो मैं तो साथ ही साथ ये भी अपील कर रहा हूँ कि अगर हमारा हमारी सोच प्रधानमंत्री के साथ है तो हमारी विधानसभा लेवल पे सोच पढ़े लिखे के साथ होनी चाहिए।
शुक्रिया बात करने के लिए। आदित्य देवीलाल थे, संघर्ष ही का साथ जो है वो छोड़ा नहीं है और देवीलाल की भी एक खूबी थी, खासियत थी कि वो संघर्ष उन्होंने जीवन में बहुत किया और संघर्ष इतना किया दबा के उनके आपने देखा कि वो प्रधानमंत्री पद को उन्होंने ठुकरा दिया, वीपी सिंह के गले में हार डलवा दिया था। तो ये संघर्ष के बावजूद भी उन्होंने देने का प्रयास किया, देने की कोशिश की और आदित्य देवीलाल भी उन्हीं के कदमों पर चलते हुए और विधानसभा चुनाव का टारगेट अर्जुन की आंख की तरह इनके दिल और दिमाग में। वीडियो को शेयर करें, खुल के कमेंट भी करें और आप देखते रहें Ekmat post.